कुछ लोग कहते हैं मित्रता बराबरी वालों में करनी चाहिए, परंतु मैं कहता हूँ कि मित्रता में किसी प्रकार की कोई बराबरी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि मित्र तो मित्र होता है। आप समझ गए होंगे, मित्र तो मित्र होता है। चंद्रगुप्त मौर्य एक बात कहते हैं, कोई भी चीज़ हो आपके पास कितनी है यह महत्वपूर्ण नहीं है, वह चीज़ आपके काम कितनी आएगी यह सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो आप अपने पास रखी चीज़ों का एक बार निरीक्षण जरूर करें और फिर हमें बताएं, हम आपको दिशा निर्देश करेंगे कि क्या आपके काम की है, क्या आपके काम की नहीं है। ठीक है। क्या आप जानते हैं, किताबें मनुष्य को बुद्धिमान बनाती हैं, परंतु अच्छी शिक्षा मनुष्य को जीना सिखाती है। तो आप ध्यान रहे, अच्छी शिक्षा ग्रहण कीजिए, संस्कारों सहित शिक्षा ग्रहण कीजिए, क्योंकि बिना संस्कार के शिक्षा किसी अर्थ का नहीं होता, व्यर्थ हो जाता है। वास्तविक शिक्षा ग्रहण कीजिए, बनावटी का नहीं। मिलते हैं, तब तक के लिए वीडियो का क्या करना है आपको स्वतः मालूम है। प्यारा सा शेयर करते रहिए। नवयुवक लड़कों के लिए एक बात मैं कहना चाहूँगा, मुस्कुराते रहो मेरे दोस्त, क्योंकि चिंता करने के लिए बुढ़ापा भी आएगा। तो इसके लिए अभी हंसो, खुश रहो और मुस्कुराते रहो। रिश्तों की कदर करनी है तो समय रहते कर लो, बाद में सूखे पेड़ को पानी देकर उसकी हरियाली की उम्मीद करना एकदम बेकार है। इसके लिए आपको क्या करना है, इस वीडियो को एक प्यारा सा शेयर करना है। एक पहचान हजारों दोस्त बना देती है और एक मुस्कान हजारों गम भुला देती है। जिंदगी के सफ़र में थोड़ा संभल कर चलना मेरे दोस्त, क्योंकि एक छोटी सी गलती सभी सपनों को जलाकर राख कर देती है। तो आपको क्या करना है, बहुत ही बारीकी से अपने सपनों के प्रति समर्पित होना है और निरंतर कार्य करना है, तभी सफलता मिलेगी। तब तक के लिए जय जय मौर्य वंश का नारा रुकना नहीं चाहिए और वीडियो शेयर होते रहना चाहिए। एक बहुत ज़रूरी बात, क्या आप जानते हैं, बुरे लोगों को छोड़कर अच्छे लोगों की तलाश करने से बेहतर है कि बुरे लोगों के बीच में रह करके उनकी बुरी बातों को ना ध्यान देते हुए उनमें अच्छी बातों का तलाश करना। इससे आप जो है कि निरंतर आगे बढ़ते रहेंगे और कोई भी आपके मार्ग में अवरोध नहीं बनेगा। ये मैं कह रहा हूँ पूरे विश्वास के साथ, ऐसा ही होता है। तो आपको क्या करना है कि अच्छाई पे ध्यान देना है, बुराई पे ध्यान बिल्कुल नहीं देना है। बुराई को नज़रअंदाज कीजिए, अच्छाई को लेकर आगे बढ़िए, आपके सपने निश्चित ही साकार होंगे। आप एक दिन सफल व्यक्ति बनेंगे। सफल व्यक्ति बनने के बाद जय जय मौर्य वंश कहना ना भूलना।
मन से सोचे हुए कार्य किसी को ना बताएं, क्योंकि आपको पता है जिस कार्य पे किसी और की दृष्टि लग जाती है वह कार्य निश्चित रूप से कभी पूरा होता ही नहीं है। तो इसके लिए जो योजना अपने सपनों को साकार करने के लिए आप मन में बना रहे हैं वो दूसरे को कभी ना बताएं, नहीं तो आपका सपना अधूरा रह जाएगा। आप अपने सपनों के प्रति समर्पित होइए और निरंतर कार्य कीजिए, सफलता आपका होगा। और मिलकर हमारे साथ हमेशा बोलते रहिए, जयकारा लगाते रहिए, जय जय मौर्य वंश। क्या तुम्हें पता है, संबंध को जोड़ना एक बहुत बेहतरीन कला है, परंतु संबंध को निभाना एक बहुत ही बड़ी साधना है। तो आप समझ गए होंगे कि इसके बाद आपको क्या करना है, है ना। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आपको क्या करना है इस वीडियो के साथ आपको पता है, हमें बताने की ज़रूरत नहीं है। क्या तुम जानते हो, खुशियाँ तो उस चंदन की तरह होती हैं कि जिसको दूसरे के माथे पर लगाओ तो हमारी उंगलियां महक उठती हैं। तो इसके लिए अच्छा करोगे अच्छा मिलेगा, बुरा करोगे तो आपको पता है क्या मिलेगा, है ना। तो इसके लिए अच्छा ही करो, निश्चित ही तुम्हारे लिए सब कुछ अच्छा होगा। लोगों को अपने सपने कभी मत बताओ, उसे पूरा करके दिखाओ, क्योंकि आजकल के लोग सुनने से कहीं ज़्यादा देखना पसंद करते हैं। तो क्या सोच रहे हो, अपना सपना पूरा करके दिखाओ, फिर तुम्हारा जीवन एकदम सुनहरा हो जाएगा। क्या तुम जानते हो, चंद्रगुप्त मौर्य कहते हैं कि तुम्हारा भविष्य तुम्हारी मेहनत से बदलेगा, क्योंकि किस्मत तो जुए में आजमाई जाती है। तो तुमको क्या करना है, पूरी जी जान से मेहनत करनी है और अपने सपनों के पीछे पागल हो जाना है कि कुछ दिखाई ना दे, मंजिल तक जाना है तो जाना है, जाना है तो जाना है, सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य जैसा बनना है तो बनना है तो बनना है, है ना। तो इसके लिए हमारे साथ मिलकर बोलिए, वीडियो शेयर कीजिए और फिर बोलिए जय जय मौर्य वंश। जिंदगी से सीखा मैंने, हालात कैसे भी हों कभी झुको मत, मेहनत करो और कभी रुको मत, सफलता निश्चित ही तुम्हारे कदम चूमेगी। तो क्या चाहते हो मेरे दोस्त, लगा दो पूरी ताकत उनको, किसको, जो तुमको असफल होते देखना चाहते हैं। पूरी ताकत लगा दो। जो आज तुम्हारे ऊपर हंस रहे हैं कल निश्चित ही तालियां बजाएंगे। और एक प्यारा सा शेयर कर दो ताकि यह महत्वपूर्ण जानकारी और को भी मिल सके। और Vishwa Maurya parishad को फॉलो करना ना भूलें। तब तक के लिए सत्यमेव जयते, जय जय भारत, जय मौर्यवंश, अखंड भारत।
तुम तब तक पूछे जाओगे जब तक तुम किसी के काम आओगे, क्योंकि तुमको ये ध्यान होना चाहिए कि चिरागों के जलते ही तीलियां बुझा दी जाती हैं। तो इसके लिए अपने आप को क्या बनाना है, यानी तुम अपने आप को क्या बना सकते हो, पूरी जी जान लगा दो, सफलता तुमको मिले, तुम अपने सपने को साकार करो, अपने माता-पिता के सपने को साकार करो और दिखा दो दुनिया को कि तुम भी इस दुनिया को बदलने की ताकत रखते हो, तुम भी जो है कि इस भारत भूमि के जो है कि रहने वाले हो और तुम भी एक विश्व विजेता परिवार के अभिन्न अंग हो। क्या करना है? वीडियो शेयर करना है ताकि और लोगों को भी ये जानकारी मिल सके। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय जय मौर्यवंश। क्या आपको पता है, आप अपना भविष्य नहीं बदल सकते, लेकिन अपनी आदत बदल सकते हैं। तो ध्यान रखना, बदली हुई आदत आपका भविष्य बदल देती है। तो आपको क्या करना है, अपनी बेकार की आदतों में बदलाव लाना है, परिवर्तन लाना है। यदि आपको शासक बनना है, यदि आप जो है कि, अ, सफलता को पाना चाहते हैं, तो आदत बदलिए, निश्चित ही आपकी भविष्य में बदलाव आएगा, ये मेरी गारंटी है। फटाफट वीडियो शेयर करो और अगले वीडियो का प्रतीक्षा करो। मिलते हैं, तब तक के लिए जय जय मौर्यवंश। क्या आपको पता है, जब बारिश होती है तो सभी पक्षी कहीं ना कहीं आश्रय लेके छिप जाते हैं, परंतु वहीं पर एक तरफ जो बाज रूपी पक्षी होता है वह बादलों को चीर कर ऊपर चला जाता है, वहां बारिश से बचता है, तो इसका उपयोग करता है, वो भीड़ के पीछे नहीं भागता है। तो आपको क्या करना है, भीड़ का हिस्सा नहीं बनना है, भीड़ आपके लिए खड़ी होनी चाहिए। ऐसा काम कर जाओ, तुम विश्व विजेताओं के वंशज हो मेरे दोस्त, तुम मौर्यवंशी हो, मौर्य राज घराना है तुम्हारा, तो इसके लिए इसका उपयोग करो और दिखा दो पूरी दुनिया को हम मौर्यवंशी हैं। ये देश हमारा था, हमारा है और हमारा ही रहेगा। तो बोलो मेरे साथ, जय जय मौर्यवंश। बाधाओं से कभी विचलित ना होइए, विश्वास रखिए कि जीवन में निन्यानवे द्वार जब बंद हो जाते हैं तब भी कहीं ना कहीं एक द्वार खुला रहता है। इसके लिए अपने मस्तिष्क का सौ प्रतिशत उपयोग करते हुए अपने लक्ष्य की तरफ आगे बढ़िए। किसी के कहने सुनने से कुछ नहीं होने वाला है। Vishwa Maurya parishad से जुड़िए और सही दिशा निर्देश प्राप्त कीजिए और अपनी और अपने परिवार की, अपने राष्ट्र की रक्षा कीजिए, तभी जो है कि कुछ आगे काम बन सकता है। चंद्रगुप्त मौर्य के सपनों का फिर से अखंड भारतवर्ष हम लोग को बनाना है, फिर से पूरी दुनिया को दिखाना है हमारा भारत विश्व गुरु था और है। हम अखंड भारतवर्ष के निवासी हैं, कोई ऐसे वैसे देश के नहीं जहाँ पे भिखारी पाए जाते हैं। हम लोग शेरों के वंशज हैं, मौर्यों के वंशज हैं, विश्व विजेता परिवार से आते हैं, विश्व विजेता सम्राटों के वंशज हैं। तो बोलो हमारे साथ, जय जय मौर्य वंश।
सीखना ही है तो समुद्र के लहरों से कुछ सीखिए, इसलिए नहीं कि वह उठती हैं और फिर गिर जाती हैं, बल्कि इसलिए उनसे सीख लेनी चाहिए क्योंकि वो जब भी उठ के गिरती हैं फिर एक नए जोश के साथ उठती हैं। तो ध्यान रहे आपको क्या सीख लेना है और चंद्रगुप्त मौर्य के सिद्धांतों का पालन करना है। जो काम की चीज़ है उसको रखो, जो काम की चीज़ नहीं है उसको नज़रअंदाज करो और आगे बढ़ जाओ। कचरा साथ लेकर चलोगे तो कचरा ढोने में थक जाओगे, तो सपने को पूरा कैसे करोगे। इसलिए सही दिशा निर्देश पाना है, Vishwa Maurya parishad से जुड़ना है। बोलो मेरे साथ मिलकर जय जय मौर्यवंश। क्या आपको पता है, काबिल जो होते हैं, काबिल लोग ना तो किसी को दबाते हैं और ना ही किसी से दबते हैं। तो ध्यान रहे, अगर ओरिजिनल मौर्य है तो किसी से दबेगा नहीं और किसी प्रकार का शोषण का रोना नहीं रोएगा। और जो नकली होंगे वो भड़काऊ बयान देंगे और शोषण का रोना रोएंगे। तुम शेरों की वंशज हो, तुम सम्राटों की वंशज हो, तुम विश्व विजेता परिवार के वंशज हो, तुम सर्वश्रेष्ठ हो, तुम इस देश के शासक हो। शासक का कभी शोषण नहीं हो सकता। इसके लिए योग्य बनो, टैलेंटेड बनो, हर प्रकार की योग्यता अपने पास हासिल करो और फिर से पूरे देश की कमान, देश की बागडोर अपने हाथों में ले लो। आपसी मतभेद छोड़ो, हिंदू या बौद्ध की लड़ाई को त्याग दो। आप मौर्य हो, इस देश के रक्षक हो। एक रक्षक की तरह अपने कर्तव्यों का निर्वहन करो और हमारे साथ मिलकर बोलो जय जय मौर्य वंश। मैंने दुनिया घूमकर देख लिया है, ठोकर लगने से चीज़ें अक्सर टूट जाती हैं, परंतु सफलता एक ऐसी चीज़ है मेरे दोस्त जो ठोकर लगने पर ही आती है। तो ध्यान रहे, कभी-कभी अगर शेर दो कदम पीछे लेता है तो लंबी छलांग लगाने वाला है। तो इसके लिए कभी कुछ ऐसे हादसे हो जाते हैं, कभी कुछ ऐसी बात हो जाती है, तो मन को निराश ना करें, चंद्रगुप्त मौर्य को याद करें। आप शासक की वंशज हैं, निश्चित ही सफलता तुम्हारी दासी बनेगी। वीडियो को शेयर करते रहिए, वीडियो के शेयर में रुकावट नहीं आनी चाहिए। तुम सम्राटों के वंशज हो और रहोगे, लेकिन आपसी मतभेद छोड़ दो। फिर से मौर्य कम्युनिटी को एक करके इस भारत की बागडोर अपने हाथों में लो और संभालो। जय जय मौर्यवंश। क्या आप जानते हैं, सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य कहते हैं कि किसी मनुष्य का पीछा करने से बेहतर है अपने सपनों के लिए जी जान लगा दो, ताकि सफलता तुम्हारी दासी हो जाए। इसके लिए अब आपको निर्णय लेना है कि अपने सपनों को साकार करना है कि दूसरे के पीछे भागना है। तो ध्यान रहे, आपको अपने सपनों को साकार करना है, एक शासक बनना है, दूसरे के पीछे नहीं भागना है। और ये भारत विश्व गुरु था, विश्व गुरु है और विश्व गुरु रहेगा। हम लोग यही बोलते हैं ना, वसुधैव कुटुंबकम, एक धरती एक परिवार। तो ध्यान रहे, वीडियो को शेयर करते रहिए, शेयर रुकना नहीं चाहिए। और लास्ट में मैं कहना चाहूँगा, जय जय मौर्यवंश।
जीवन आपका है, तय आपको करना है कि इस जीवन का जो समय मिला है इसको सोना बनाना है कि ऐसे ही सोने में गुजार देना है। निर्णय आपका है, हम तो केवल सुझाव दे सकते हैं, क्योंकि आपको शासक बनना है या दरिद्र बनना है या भिखारी बनना है, इसका निर्णय आप कीजिए, क्योंकि आप मौर्य हो। आप मौर्य बनकर रहो। आप इस अखंड भारतवर्ष के शासक के वंशज हो। शासक बनो, राजा बनो, भिखारी नहीं। और शासक का कभी शोषण नहीं हो सकता, इतना ध्यान रखना। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो ताकि सभी लोग, मौर्य लोग ये वीडियो पाएँ और अपने आप को गौरवान्वित महसूस करें कि वो शासक की वंशज हैं, किसी शोषण का रोना रोने वाले के नहीं। तुम दरिद्र नहीं, तुम गिदड़ नहीं, तुम शेर हो, तुम मौर्य हो। ध्यान रखना इस बात को। फटाफट वीडियो शेयर करो। जय जय मौर्यवंश, जय जय मौर्यवंश। जो व्यक्ति शत्रु से दोस्ती करता है, मित्र शुभचिंतकों को दुख देता है और हमेशा बुरे कार्यों में संलिप्त रहता है, वह महामूर्ख व्यक्ति है। और किसी भी संगठन को ऐसे व्यक्तियों से सावधान रहना चाहिए जो हमेशा शत्रुओं से आपके दोस्ती कर रहा हो। ध्यान रहे, चंद्रगुप्त मौर्य की नीतियों का पालन करते हुए आगे बढ़ें और अपने राष्ट्र की रक्षा करें। आपसी मतभेद को छोड़ें और देश की कमान संभालें। जय जय मौर्यवंश, जय जय मौर्यवंश। पड़ोसी का महल देखकर अपनी झोपड़ी तोड़ने वाला व्यक्ति महल तो बना नहीं सकता, परंतु अपनी झोपड़ी भी खो देता है। तो ध्यान रखो, मौर्य का इतिहास चुराने वाले लोगों, मौर्य वंश का इतिहास कोई कागज पे नहीं लिखा है कि जो जला दोगे, पत्थर पे लिखा गया है। खून की नदियां बही हैं तब जाके मौर्य वंश का इतिहास लिखा गया है। तो ध्यान रखना मौर्यों, तुम मौर्य हो, ना तो तुम दलित हो, ना तो तुम गड़ेरिया हो, तुम मौर्य हो, तुम मौर्य बनकर रहो, तुम शेर हो, तुम शेर बनकर रहो और राज करो। आपसी मतभेद छोड़ो, हिंदू और बौद्ध की लड़ाई छोड़ो। तुम मौर्य वंश के जो है कि वंशज हो, तुम राजा की वंशज हो, तुम राजा की तरह रहो। अरे भाई, राजा का शोषण कैसे हो सकता है? तुम राजा बनकर रहो, हर जगह पूजे जाओगे। ये शोषण का रोना बंद करो, राजा बनो। निर्णय तुम्हारा, सुझाव हमारा, मिलकर बनाएंगे अखंड भारत दोबारा। जय जय मौर्यवंश। पूर्वजों द्वारा मिली विरासत की चीज़ों का महत्व समझें और इसको संरक्षित रखें, क्योंकि अखंड भारत भी हमें विरासत में मिला था। ठीक है, ये हमारे पूर्वजों ने जी जान लगाकर पूरी मेहनत करके अखंड भारत का निर्माण किया था। मौर्यों, ये वीडियो यानी शेयर रुकना नहीं चाहिए, शेयर करते रहो। चंद्रगुप्त मौर्य ने ही अखंड भारत की स्थापना की थी, अखंड भारत का निर्माण किया था। मौर्य नहीं होते तो ये देश नहीं होता, इतना जान लेना और वीडियो को शेयर करते रहो। जय जय मौर्य वंश का नारा लगाते रहो। जय जय मौर्य वंश।
क्या आप जानते हो, भगवान भी अब तथास्तु कहने से डरने लगे हैं, क्योंकि चतुर मनुष्य एक फूल चढ़ा करके पूरा गुलशन मांगने लगता है। क्या ऐसा संभव है? अरे भाई, मांगो वही जो ईश्वर को यानी भगवान को देने में भी अच्छा लगे, और फिर कभी मांगो तो फिर कभी वो दे सके, फिर कभी मांगो तो फिर कभी दे सके। इसके लिए अच्छा करोगे अच्छा देंगे, और अच्छे का परिणाम सदैव अच्छा होता है। ये हमारी बात याद रखना, लेकिन वीडियो शेयर करना ना भूलना, शेयर करो। डिग्रियां तो शैक्षिक रसीदें मात्र हैं, परंतु वास्तविक शिक्षा वह है जो आपके आचरण में झलकती है। तो ध्यान रखना, वास्तविक शिक्षित बनना चाहते हो कि नाम मात्र का शिक्षा ग्रहण करना चाहते हो, यानी बिना संस्कार के दी हुई शिक्षा किसी अर्थ की नहीं होती, वह व्यर्थ हो जाती है। वास्तविक शिक्षित बनो, बनावटी नहीं। निर्णय तुम्हारे हाथों में है, तुम्हें क्या बनना है, वास्तविक या बनावटी। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। एक हद से ज़्यादा सीधा साधा होना भी बिल्कुल ठीक नहीं है, क्योंकि आपने देखा होगा जंगल में सीधे पेड़ को सर्वप्रथम काटा जाता है। तो आप सर्वप्रथम कटना चाहते हो कि जीवन का आनंद उठाना चाहते हो? निर्णय तुम्हारे हाथ में है। निर्णय करो और जीवन का आनंद उठाओ और अपने आने वाले पीढ़ी का भी भविष्य बनाओ। इसी में बहादुरी है, इसी में ही तुम्हारा परिवार का उज्जवल भविष्य है। अन्यथा तुम्हारी आने वाली पीढ़ी तुमको कोसेगी। फिर मत कहना सर्वेश Maurya ji आपने मुझे बताया नहीं था। मेरा काम है बताना, निर्णय लेना तुम्हारा काम है। तैयार रहो, अपने मिशन पे डट कर मुकाबला करो। सबसे तेज वही चलता है जो अकेला चलता है, परंतु दूर तक वही जाता है जो सबको एक साथ लेकर चलता है। तो निर्णय आपका है, अपने समाज को एक साथ जोड़कर चलना चाहते हो कि समाज को तोड़कर चलना चाहते हो। निर्णय तुम्हारे हाथों में है, क्योंकि तुम्हारी आने वाली पीढ़ी तुम्हें कोसेगी जरूर यदि तोड़ने का काम करोगे। इसलिए सुई धागा बनो, हमेशा जोड़ते रहो। जो कैंची बनने का काम करे उसे समाज से बहिष्कृत कर दो और बोलो हमारे साथ, जय जय मौर्यवंश। क्या आपको पता है, चंद्रगुप्त मौर्य कहते हैं कि भरोसा सब पर कीजिए परंतु सावधानी के साथ, क्योंकि कभी-कभी स्वयं के दांत भी हमारी जीभ को काट लेते हैं। समझ में आ गया भरोसा किस प्रकार करना है? बिल्कुल सावधानी से। निश्चित ही तुमको फिर कोई छल नहीं पाएगा और हर जगह तुम निकलते जाओगे। ध्यान रखना इस बात को।
किसी शांत व्यक्ति से अपनी तुलना करके देखो, निश्चित ही जो तुम्हारे अंदर अहंकार है, घमंड है, एकदम से त्याग दोगे। क्योंकि जो सुकून तुम इस दुनिया में ढूंढ रहे हो वह तुम्हारे अंदर है। क्योंकि एक बात जानते हो, मन के हारे हार है, मन के जीते जीत, पार ब्रह्म को पाइए मन से करके प्रीत। तो ध्यान रखना, अपने मन को अपने वश में रखो और हमेशा शांत रखो, हर चीज़ में सफलता प्राप्त होगी। मेरी इस बात को ध्यान रखना। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और लाइक भी। जिस पर ध्यान देना छोड़ दोगे उसका नष्ट होना स्वाभाविक है। वह चाहे फिर संगत हो, धन हो, रिश्ता हो या कोई मित्रता हो, वह नष्ट ही हो जाएगा। इसके लिए कोई भी कार्य करो, किसी भी प्रकार का हो, हाँ कोई पदाधिकारी हो, यदि अपने पद पे भी ध्यान देना छोड़ दिया उसका पद जाना निश्चित है। इसके लिए निर्णय तुम्हारा, हमारा काम है सुझाव देना। निर्णय तुम्हारा कि तुम्हें सफल होना है या हंसी का पात्र बनना है। समाज के डर से कभी भी अपने फैसले मत बदलना, क्योंकि समाज केवल नसीहत देता है, खाने की रोटी नहीं। तो ध्यान रखना, निर्णय तुम्हारा है, तुम्हें आगे बढ़ना है कि सबकी फालतू की बात सुननी है। ध्यान रखना इस बात को और फटाफट वीडियो को लाइक, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करो। क्या आपको पता है, लक्ष्मी की चोरी हो सकती है परंतु सरस्वती की कभी नहीं। तो ध्यान रहे, अपने बच्चों को शिक्षित बनाएं, धनवान बनाने से बेहतर है शिक्षा। तो ध्यान रहे आपको क्या करना है, मैं बार-बार बताने नहीं आऊँगा। और अगर अच्छा लगा तो इसको लाइक शेयर अवश्य करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। लोग चाहते हैं कि आप बेहतर करें, लेकिन वह ये कभी नहीं चाहेंगे कि आप उनसे बेहतर करें। इसके लिए बहुत से ऐसे निर्णय होते हैं जो स्वयं आपको ही लेना है। दूसरे से आप पूछेंगे तो आपको पीछे छोड़ देगा, आप कहीं के नहीं बचेंगे। ऐसा सुझाव देगा कि आप पूरी दुनिया से परास्त हो जाएंगे और फिर वही वाला हाल होगा धोबी का। बाकी आगे की लाइन आपको पता है। यदि लक्ष्य सर्वोपरि है तो आलोचना, तारीफ और विवेचना कोई मायने नहीं रखता। तभी जाकर के लक्ष्य प्राप्त करोगे जब ध्यानपूर्वक काम करोगे। समझ में आ गई? तो वीडियो शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। जय जय मौर्यवंश।
क्या आपको पता है, जिसको बढ़ना होता है वह लाख कठिनाई आने के बाद भी आगे बढ़ जाता है, और जिसको नहीं बढ़ना होता है वो तो सदैव बहाने बनाता है। इसके लिए आप इनसे, चंद्रगुप्त मौर्य से कुछ प्रेरणा लीजिए कि अखंड भारत बनाना था, बनाना है तो बनाना है, इनका ऐसा संकल्प था। और अंततोगत्वा ये हुआ कि अखंड भारत जो है कि बना ही डाले। आज हम लोग उसी भारत में रहते हैं। इसके लिए लाख कठिनाई आने के बावजूद भी तुम हिम्मत मत हारो, निश्चित ही जीत तुम्हारी होगी। कोई बहाना नहीं, जब तक लक्ष्य ना प्राप्त कर लो तुम तब तक निरंतर चलते रहो और मेहनत निरंतर होनी चाहिए यदि सफलता चाहते हो तो। बोलो जय जय मौर्यवंश। जेब में वजन हो तो बातों में वजन आ जाता है, फिर लोग आपकी बात एकदम ध्यान से सुनते हैं, चाहे आप कोई बकवास ही क्यों ना करो। तो ध्यान रखना मैं किसकी बात कर रहा हूँ। मेरे दोस्तों, पैसे पे भी ध्यान दिया करो, क्योंकि पैसा बहुत बड़ी चीज़ है। समझ में आ रहा है? कुछ कमाई धमाई कर लो ताकि अपने सपने पूरा कर सको और अपने लक्ष्य पे निरंतर चलते रहो। निश्चित ही विजय को प्राप्त करोगे और एक दिन बहुत धनी आदमी बनोगे। इसके लिए जेब को मजबूत रखो, जेब में वजन रखो, यानी जेब में हमेशा पैसा रहना चाहिए, तभी तुम्हारे बातों की वैल्यू होगी, अन्यथा ये दुनिया तुम्हें बिना काम का समझ के बाहर निकाल देगा। तो तय तुम्हें करना है, तुम दुनिया से बाहर जाना चाहते हो या इस दुनिया पर राज करना चाहते हो। इसके लिए इस दुनिया पर राज करना ही उचित निर्णय होगा। लगा दो पूरी जी जान, पूरी मेहनत में, सफलता तुम्हारी कदम चूमेगी। सफल होने के बाद एक बार प्रेम से अवश्य कहना। यह जो ऊपर तस्वीर आप देख रहे हैं, यह चित्तौड़गढ़ का दुर्ग है, किला है। तो जानते हैं किसने बनवाया था? सातवीं शताब्दी में चित्रांगद मौर्य ने बनवाया था। बिल्कुल सही सुना आपने, महाराज चित्रांगद मौर्य ने बनवाया था। तो मौर्यों, तुम लोग क्यों हाथ पे हाथ रख के बैठे हो? तुम उनके वंशज हो जिन्होंने पूरे विश्व पर एक छत्र शासन किया है। सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य के वंशज हो, जिनके वंशजों ने इतना बड़ा बड़ा विशाल नक्काशीदार किला दुर्ग बनवा दिया, और तुम लोग आपस में लड़ रहे हो। तुम लोग भेड़ बनने की होड़ लगाए हो। तुम लोग जो है कि मौर्य हो, मौर्य बनकर रहो, दरिद्र नहीं, मौर्य हो। एक राजा के अंदर वो छवि क्रिएट होनी चाहिए, छवि दिखनी चाहिए राजा का। तुम राजा हो, अपनी प्रजा का कैसे ख्याल रखना है, पहले आपस की लड़ाई छोड़ो, फिर प्रजा का ख्याल रखना। इसके लिए मौर्य बनकर रहो, आपस की लड़ाई भूल जाओ। तुम मौर्य हो, महान शासकों की वंशज हो, और महान शासकों की वंशज वही होता है जो आपस में कभी लड़ता नहीं है। तो ध्यान रखना, मौर्य वंश का वही व्यक्ति है। हर समय दूसरों की सफलता और असफलता का खबर सुनकर उनके बारे में सोचने से अच्छा है अपने असफलता पर फोकस करो कि तुम क्यों असफल हुए थे, उसका कारण क्या है, ढूंढो और उसको सुधार करो, फिर से तैयारी करो और हुंकार भरो। निश्चित ही जीत तुम्हारी होगी और तुम भी एक दुनिया में अपना साम्राज्य खड़ा कर सकते हो। तो साम्राज्य खड़ा कर लेना तो ये कहना मत भूलना, जय जय मौर्यवंश। हार एक सबक है जो कि स्वयं को सुधारने का मौका देती है। यदि तुम जिंदगी में सुकून पाना चाहते हो तो लोगों की बातों पर ध्यान देना बंद कर दो और लोगों की बातों को दिल से लगाना छोड़ दो। निश्चित ही जीत तुम्हारी होगी और तुम कभी निराश नहीं लौटोगे। ये हमारी बात याद रखना और जब सफल हो जाना तो एक बार ज़रूर प्रेम से कहना, जय जय मौर्यवंश। तुम तब तक लड़ना जारी रखो जब तक स्वयं की निर्धारित की हुई लक्ष्य को प्राप्त ना कर लो, क्योंकि तुमको तुमसे बेहतर कोई और नहीं जानता। इसके लिए अपने लक्ष्य पर अडिग रहो और निरंतर चलते रहो। निश्चित ही जीत तुम्हारी होगी और जीतने का मजा भी आएगा। जैसे कि चंद्रगुप्त मौर्य सात वर्ष की अवस्था से संघर्ष करते करते चौबीस वर्ष की अवस्था तक अखंड भारत वर्ष बना लिए और संपूर्ण दुनिया के राजा हो गए। तो बोलो जय जय मौर्यवंश। पेन दो रुपए का हो या दो सौ रुपए का हो, लिखता वही है जो हम चाहते हैं, परंतु जिंदगी चाहे हमारी हो या किसी और की, बनती उसी की है जो सच्ची लगन से मेहनत करता है। इसके लिए हमारे साथ बोलो जय जय मौर्यवंश। आपकी भी जिंदगी बनेगी चंद्रगुप्त मौर्य के सिद्धांतों पर चलकर। आप वापस नहीं जा सकते, ना ही शुरुआत को बदल सकते हैं, परंतु जहां पर आप हैं वहीं से शुरू कर सकते हैं और अंत एकदम से बदल सकते हैं। इसके लिए हमारी इस बात को ध्यान रखना और अपने आप के, अपने आत्मविश्वास को लेकर के जहां हो वहीं से शुरू कर दो, तुम्हें मंजिल अवश्य मिलेगी और अंत को बदल सकते हो। तो बोलो जय जय मौर्यवंश। हर एक मनुष्य में कोई ना कोई प्रतिभा अवश्य होती है, परंतु दुख की बात यह है कि उस प्रतिभा को नष्ट कर देते हैं दूसरों के जैसा बनने में। इसके लिए मैं कहता हूँ, अपने आप को पहचानो और अपने प्रतिभा को निखारो। आज गिरोगे, फिर चलोगे, फिर गिरोगे, एक दिन पूर्ण रूप से चलना सीख जाओगे। इसके लिए दूसरे की नकल नहीं, अपना स्वयं का रास्ता बनाओ और चंद्रगुप्त मौर्य के सिद्धांतों का पालन करते हुए एक साम्राज्य खड़ा करो। बोलो जय जय मौर्यवंश।